हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग फिट फाइन एंड हैप्पी होंगे। मैं हूं कोमल और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Komalkirecipe. तो आज हम बनाएंगे chocolate chips, वो भी बस एक ingredient के साथ, और ये झटपट बनकर रेडी हो जाता है। तो चलिए देख लेते हैं कि इसको बनाना कैसे है। तो सबसे पहले हम एक पतीले में गर्म पानी ले लेंगे, बिल्कुल हमें गर्म पानी ही चाहिए। उसके अंदर रख देंगे एक खाली कटोरी और उसके अंदर मैं डाल रही हूँ चॉकलेट। मैं यहाँ पे तीन पैकेट दस दस रुपये वाली डेयरी मिल्क का यूज़ कर रही हूँ और इसमें हमें डेयरी मिल्क चॉकलेट ही चाहिए chocolate chips बनाने के लिए। तो इनको हम तोड़ कर इसके अंदर डाल लेंगे और इसको अच्छे से मेल्ट कर लेंगे स्पून की हेल्प से। तो ये देखिए मैंने इनको तोड़ कर इसके अंदर डाल लिया है और नीचे गर्म पानी है इसलिए ये बहुत ही जल्दी मेल्ट हो जाएगी। हमें इसे डायरेक्ट गैस पर नहीं रखना है, ऐसा करने से चॉकलेट जो है वो जल जाएगी। तो ये देखिए ये एकदम अच्छे से मेल्ट हो गई है। हमें इसके अंदर कोई भी चॉकलेट का बड़ा टुकड़ा नहीं चाहिए, बिल्कुल एक फ़ाइन पेस्ट चाहिए। तो अब मैं इसके अंदर डालूंगी चॉकलेट सॉस। चॉकलेट सॉस पूरी तरीके से एडिशनल है, आप इसे स्किप कर सकते हैं। मैं सिर्फ इसे कलर के लिए डाल रही हूँ कि थोड़ा सा जो कलर है वो डार्क हो जाए। जैसा कि मार्केट में जो chocolate chips मिलते हैं उनका कलर थोड़ा डार्क होता है, तो सिर्फ कलर के लिए मैंने यहाँ पे चॉकलेट सॉस डाला है, आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने चॉकलेट सॉस को और चॉकलेट को जो है अच्छे से मेल्ट कर लिया है और ये इसी तरीके की होनी चाहिए, एकदम स्मूथ बिना किसी लम्स के।
तो ये देखिए इस तरीके की हमें स्मूथ चाहिए, बिल्कुल एकदम स्मूथ, जिसमें।
तो यहाँ पे जो दूध वाली थैली आती है मैं उसका यूज़ कर रही हूँ, उसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और गिलास के अंदर मैंने उसे फिट कर लिया ताकि मैं अच्छे से चॉकलेट सॉस इसके अंदर डाल सकूँ। आप किसी भी कॉर्न का यूज़ कर सकते हैं या फिर जैसे मेहंदी कॉर्न होती है उसका यूज़ कर सकते हैं, किसी भी पॉली बैग का जो कि चौकोर हो या फिर जिसका एक साइड में कोना हो, मुंह बना हो, जिससे कि हम अच्छे से जो है चिप्स को बना सके। तो ये देखिए मैंने इसके अंदर चॉकलेट सॉस डाल दी है और अब मैं इसको कर दूंगी ऊपर से सिक्योर। आप इसे धागे से बांध सकते हैं, चिमटी से बांध सकते हैं, रबड़ बैंड से टाई कर सकते हैं, जैसे भी आपको सूटेबल लगे उस तरीके से। तो ये देखिए इस तरीके की एक छोटी सी जो कॉर्न है वो बनकर रेडी हो गई है। अब एक प्लेट के ऊपर मैं रख दूंगी एक पन्नी, जैसे सूट में साड़ी में जो पन्नियाँ आती हैं मैं उसका यूज़ कर रही हूँ। आप बटर पेपर भी ले सकते हैं, आप फॉइल पेपर भी ले सकते हैं, जो भी चीज़ आपके पास अवेलेबल है उससे आप कर सकते हैं। पर मैं यहाँ पे सिर्फ जो घर की चीज़ें होती हैं उन्हीं का ही यूज़ कर रही हूँ, जो सबके घर में ईज़िली अवेलेबल हो जाए। तो इस तरीके से छोटे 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 से हम डॉट बना लेंगे इस पन्नी के ऊपर, जैसे कि chocolate chips होते हैं। chocolate chips का साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ा सा छोटा या थोड़ा सा बड़ा कर सकते हैं। इस काम में ना थोड़ा पेशेंस चाहिए क्योंकि इसमें थोड़ा सा टाइम लगने वाला है, क्योंकि हमें एक एक डॉट बनाना होता है। तो हम सारी जो प्योरी है, जो है उससे हम सारे में डॉट डॉट बना लेंगे। और ये देखिए हमने अपनी सारी chocolate chips बना ली है। अब मैं इसको रख दूँगी फ्रिज में ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। हमने फ्रिज से निकाल ली है chocolate chips को और ये अच्छे से सेट हो गई है। आप जब इसे स्टोर करके रखें तो भी आपको इसे फ्रिज में ही स्टोर करके रखना है, नहीं तो ये मेल्ट हो जाएगी क्योंकि गर्मी बहुत है। सर्दियों में तो आप इसे बाहर भी रख सकते हैं, बट गर्मियों में आप इसको फ्रिज में ही स्टोर करके रखिए और ये बहुत ही ईजीली निकल जाएंगी पन्नी पर से। और ये देखिए हमारी सारी chocolate chips बनकर रेडी हो गई हैं। आप इसे आइसक्रीम में, केक में, जिसमें भी आप इसको डाल के खाना चाहते हैं खा सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साइड में जो बेल आइकन है उसको दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे।